Welcome to my YouTube channel World Literature. आज जो टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं वो है Verfremdungseffekt, alienation effect by Bertolt Brecht. Bertolt Brecht का एक कॉन्सेप्ट है जो कि थिएटर से रिलेटेड है, इसको आज हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। कभी आप कोई प्ले देख रहे हो या कोई स्टोरी देख रहे हो या कोई ट्रेजिडी, कोई मूवी, इस टाइप का कोई भी अगर आप टीवी शो देख रहे हो तो कभी-कभी जो है वो आप उस कहानी में बहुत ज़्यादा खो जाते हैं और आपको पता ही नहीं चलता कि आप रियलिटी में उसे बैठे देख रहे हो, ना कि वो जो स्टोरी है वो रियलिटी बन चुकी है। मीन्स कि आपकी जो फीलिंग्स है वो मिक्स हो जाती हैं, आपको लगता है कि जो स्टोरी में सीन चल रहा है वही आपकी लाइफ में भी जो है वो सीन चल रहा है और आप उससे जो है वो एक इमोशनल कनेक्शन बना लेते हैं, आप ट्रॉमेटाइज हो जाते हैं। कभी-कभी तो कुछ ऐसा होता है कि कुछ ट्रेजिक स्टोरीज़ को देखकर इंसान खुद ही जो है वो इमोशनल हो जाता है। तो इस इमोशनल फीलिंग को रिजेक्ट करने के लिए, इस कनेक्शन को तोड़ने के लिए Bertolt Brecht ने एक कॉन्सेप्ट दिया है जो कि थिएटर पे उन्होंने अप्लाई किया है एंड then उन्होंने कुछ टेक्निक्स भी बताई हैं जिनके थ्रू जो है वो इस इफ़ेक्ट को अप्लाई भी किया जाता है। तो एक्चुअली में ये इफ़ेक्ट है क्या, ये कॉन्सेप्ट क्या है, इसको स्टार्ट करते हैं। बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है Verfremdungseffekt और दी एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट। अब एस्ट्रेंजमेंट इफेक्ट क्या होता है कि किसी चीज़ से अलहदगी इख्तियार कर लेना, या फिर आप किसी चीज़ को जानते हो और आप उस चीज़ से जो है वो कट ऑफ हो जाओ, या फिर आप जो है वो एक हद तक किसी चीज़ को जो है वो देखना शुरू कर दो, एक चीज़ से जो आपका कनेक्शन है वो एक हद तक हो जाए, उसकी जो है वो कुछ लिमिट्स बन जाएं। यहाँ पे जो ये टर्म यूज़ की गई है वो इस वे में यूज़ की गई है कि ऑडियंस जो है वो जब लाइव प्ले जो है वो वॉच कर रही होती थी, क्योंकि ये Bertolt Brecht के ज़माने की बात हो रही है कि उस टाइम पे जब लाइव परफॉर्मेंसेस जो होती थी, थिएटर में जब प्लेज जो है वो परफॉर्म किए जाते थे, करेक्टर्स जो है वो सामने होते थे स्टेज पर, वो परफॉर्म कर रहे होते थे एंड जो ऑडियंस है वो सामने बैठी देख रही होती थी। अब ऑडियंस एंड करेक्टर्स के दरमियान डिस्टेंस क्या था, स्टेज का डिस्टेंस होता था जस्ट, मीन्स कि वो उनको लाइव परफॉर्म करते हुए देख सकते थे। तो Bertolt Brecht क्या सजेस्ट करते हैं, कहते हैं कि ऑडियंस जब प्ले वॉच कर रही होती है, जब वो देख रही होती है करेक्टर्स को, तो वो इतना खो जाते हैं और उस खोने से वो इमोशनल भी हो जाते हैं, उन करेक्टर्स की कहानी को अपनी कहानी समझना शुरू कर देते हैं। अगर वो रो रहे हैं तो ऑडियंस भी जो है वो सैड हो जाती है, अगर वो हैप्पी है तो ऑडियंस भी जो है वो हैप्पी हो जाती है। इस इमोशनल कनेक्शन को तोड़ने के लिए जो ऑडियंस और करेक्टर्स के दरमियान होता है, उसी के लिए इस कॉन्सेप्ट को जो है वो दिया गया है। Brecht जो है वो ये बिल्कुल नहीं चाहते थे कि जो ऑडियंस है वो अपने करेक्टर्स के साथ कोई भी इमोशनल अटैचमेंट रखे, इसीलिए जो है वो उन्होंने अपने डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स जो है ना वो इसलिए दिए हैं। सिंपल वे में अगर मैं आपको बताऊं कि एक प्ले जो है वो परफॉर्म किया जा रहा है और हम जो है वो बैठे देख रहे हों, मीन्स कि हम उस कहानी में बहुत गहरे ना जाएं, उसके साथ कोई इमोशनल कनेक्शन ना बना लें, उस कहानी को अपनी कहानी ना समझना शुरू कर दें, या फिर अगर वो करेक्टर सैड हैं, वो रो रहे हैं, तो हम भी जो है वो रोना ना शुरू कर दें।
इस चीज़ को डिस्टेंस करने के लिए जो है ना ये कॉन्सेप्ट दिया गया है। अब इस टेक्निक को यूज़ कैसे किया जाता है हम उनको भी डिस्कस करते हैं आगे चलकर। ब्रैकेट ने इस कॉन्सेप्ट को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया, जिसका english मीनिंग जो है वो alienation effect बनता है, मींस के तनहा कर देना या फिर जो है वो किसी चीज़ को दूसरी चीज़ से सेपरेट कर देना। एंड ये जो इन्होंने वर्ड है इनका एक ऐसे था Bertolt Brecht का ऑन चाइनीज़ एक्टिंग, उसमें जो है ना इन्होंने फर्स्ट टाइम इस वर्ड को जो है वो यूज़ किया था। एंड अगर हम लोग जर्मनी में इस वर्ड का रेफरेंस देखें तो यहाँ पे जो है वो Bertolt Brecht जो है वो नॉन अरिस्टोटलियन काइंड के जो प्लेज होते थे उनका रेफरेंस यहाँ पे दे रहे हैं। अब आप कहेंगे कि नॉन अरिस्टोटलियन प्लेज क्यों यहाँ पे Bertolt Brecht ने कहा है, तो वो इसलिए कहा है कि Bertolt Brecht कहते हैं कि ऐसे प्लेज जो कि इस चीज़ पे रिलाय ना करें कि ऑडियंस जो है वो करेक्टर्स को जो है ना वो खुद के साथ आइडेंटिफाई करना स्टार्ट कर दे। मीन्स के ऑडियंस जो है वो अपनी आइडेंटिटी जो है वो करेक्टर्स से सेपरेट ही रखें। इस कॉन्सेप्ट को बाद में जो है वो काफ़ी क्रिटिसाइज भी जो है वो किया गया था। उसके बाद हम Bertolt Brecht के जो खुद के उनके वर्ड हैं इस कॉन्सेप्ट को डिफाइन करते हुए उनको देख लेते हैं। कहते हैं कि attempts to act in such a manner that the spectator is prevented from feeling his way into the characters. कि ये अटेम्प्ट इसलिए की गई है कि जो स्पेक्टेटर है, जो देखने वाला है, जो ऑडियंस है, वो खुद को करेक्टर्स से महफूज रखे, करेक्टर्स के इमोशंस में बहुत ज़्यादा खो ना जाए, उनकी कहानी को अपनी कहानी ना समझना शुरू कर दे। Acceptance or rejection of the character's words is thus placed in the conscious realm, not as hitherto in the spectator's subconscious. Means के एक वॉल लगा दी जाती है करेक्टर्स और ऑडियंस के दरमियान, ताकि जो ये स्टोरी है वो कहीं जो ऑडियंस है उनके सबकॉन्शियस में ना चली जाए, या फिर जो ऑडियंस है वो ज़्यादा इमोशनल जो है ना ना हो जाए उन करेक्टर्स को देखकर। तो ये एक वे है जिससे जो है वो ऑडियंस को प्रिवेंट रखा जाता है, सेफ रखा जाता है करेक्टर्स के अंदर बहुत ज़्यादा जाने से। Bertolt Brecht ने कुछ टेक्निक्स बताई हैं कि इस इफेक्ट को किस तरह से यूज़ किया जाता है जब प्ले जो है वो परफॉर्म किया जाता है। तो अब हम इसकी एग्जांपल देख लेते हैं ताकि हम इसको अच्छे से समझ सकें कि ये एक्चुअली में वर्क कैसे करता है कॉन्सेप्ट जो कि Bertolt Brecht ने दिया है। तो सबसे पहले वो कहते हैं ब्रेकिंग द फोर्थ वॉल। इसमें कहते हैं कि ऑडियंस और एक्टर्स के दरमियान जो फोर्थ वॉल होती है वो एक स्टेज होता है जिसको जो है वो बिल्कुल ब्रेक कर दिया जाता है। मींस के इसमें ये नहीं कहा जाता है कि ऑडियंस जो है वो अकेले आराम से बैठी हुई है और वो शो देख रही है और खुद सी खुद ही से कोई जजमेंट्स जो है वो बना रही है, या फिर उस बहुत ज़्यादा जो है वो उसका इमोशनल कनेक्शन जो है वो करेक्टर्स के साथ बन गया है। ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। इस चीज़ को जो है ना वो ब्रेक कर दिया जाता है। कहते हैं कि एक्टर्स क्या करते हैं, वो डायरेक्टली ऑडियंस के साथ बात करना शुरू कर देते हैं। कोई कमेंट करता है, कोई स्पीच करता है या फिर कोई क्वेश्चन करता है, जिससे जो फोर्थ वॉल होती है ना साइलेंस वाली, वो टूट जाती है।
मीन्स कि हम किसी थिएटर में बैठे हुए हैं, हम मूवी देख रहे हैं। अब मूवी तो चल रही होती है, मीन्स कि अगर वो लाइव परफॉर्मेंस चल रही हो तो हम जस्ट बैठ के सोच रहे होंगे उस कहानी में अगर कोई सैड सीन आएगा तो हम जो है वो उससे इमोशनल कनेक्शन बना लेंगे। बट जब करेक्टर जो है वो उसमें से बोलेगा, हमसे एज अ ऑडियंस जो है वो बात करना शुरू करेगा, तो हम जो है वो उस चीज़ से बाहर निकल आएंगे और हम जो है वो अटेंटिव हो जाएंगे। मीन्स के ये चीज़ इस तरह से टूट सकती है, ये जो कनेक्शन है वो इस तरह से ब्रेक किया जाता है, फोर्थ वॉल इस तरह से वर्क करती है। नेक्स्ट जो टेक्निक यूज़ की जाती है वो मॉन्टेज की है। मॉन्टेज में क्या किया जाता है कि शॉर्ट मूवी के क्लिप्स होते हैं या फिर कोई फैक्चुअल इवेंट्स होते हैं, उन सबको जो है वो एडिट किया जाता है, क्लिप्स को जो है वो एक साथ जोड़ा जाता है और जब प्ले को परफॉर्म किया जा रहा होता है तो वो स्क्रीन पर चलाए जाते हैं और साथ में जो है वो उस पर ब्रीफिंग दी जाती है। इससे भी क्या होता है कि या तो जो ऑडियंस है वो अटेंटिव हो जाती है और वो कोई इमोशनल कनेक्शन जो है वो नहीं बनाती है। एंड ब्रैकेट ने मॉन्टेज की टेक्निक को इसलिए भी यूज़ किया है मोस्टली अपने प्लेज में, ताकि कोई अगर स्पेशल इशू है या फिर कोई बिग इशू है सोसाइटी का, उसको हाईलाइट करना हो तो इस टेक्निक के थ्रू जो है ना उसको हाईलाइट किया जा सकता है और ऑडियंस में जो है वो कम्युनिकेट किया जा सकता है अपना आइडिया, अपनी आइडियोलॉजी, अपनी थॉट्स को। नेक्स्ट टेक्निक जो यूज़ की जाती है वो नरेशन की होती है। अब नरेशन में ये होता है कि ऑडियंस जब शो देख रही होती है, लाइव परफॉर्मेंस देख रही होती है, तो एक नरेटर आता है। नरेटर जो है वो आगे स्टोरी में क्या होने वाला होता है उसको आगे जो है वो नरेट करना स्टार्ट कर देता है, जिसको जो है वो ऑडियंस सुनती है, जिसको जो इससे क्या होता है कि ऑडियंस को जो है वो पहले से आइडिया हो जाता है कि आगे स्टोरी में क्या होने वाला है, तो वो बहुत ज़्यादा जो है ना वो इमोशनल कनेक्शन जो है वो करेक्टर्स के साथ नहीं बनाते हैं या फिर जो इमोशनली इतने इन्वॉल्व नहीं होते फिर स्टोरी में। नेक्स्ट है जी minimal set, costumes, props and lighting. Brecht जो है वो बिलीव करते हैं कि स्टेज जो है ना वो हमेशा ब्राइटली लिट होना चाहिए ताकि जो है ना वो ऑडियंस को पता चले कि ये रियलिटी नहीं है, ये एक शो है जिसको जो है वो देख रहे हैं। क्योंकि अगर वो डिम लाइट्स होंगी तो ऑडियंस जो है वो भी खुद भी डिम हो जाएगी और वो उनको ऐसा ही लगेगा कि जैसे वो रियलिटी में बैठे हुए हैं। तो उन्हें रियलिटी से निकालने के लिए उनका और करेक्टर्स का जो डिस्टेंस है उसे मेंटेन करने के लिए जो स्टेज है उसको हमेशा जो है वो लाइट अप होना चाहिए कि ऑडियंस को जो सेटअप है वो रियलिस्टिक ना लगे, सजेस्टिव लगे। एंड then कहते हैं कि जो एक्टर्स हैं उन्हें मिनिमल प्रॉप्स जो है वो यूज़ करने चाहिए। मीन्स कि अगर एक करेक्टर है तो उसे जस्ट एक प्रॉप जो है वो यूज़ करना चाहिए। और कहते हैं कि प्रॉप्स को ना डिफरेंट वेज में यूज़ करना चाहिए, जैसे कि अगर कोई सूट केस है तो उसको डेस्क बना लें। अब देखो सूट केस को हम नॉर्मल रूटीन में तो डेस्क जो है वो नहीं बनाते हैं, तो अगर अब कोई परफॉर्मेंस हो रही है और उसमें उसको डेस्क बनाया हुआ है तो जो देखने वाला है, जो ऑडियंस है, उसको यही लगेगा कि ये स्टोरी है ना कि रियलिटी है, क्योंकि रियलिटी में ऐसी चीज़ें जो है वो नहीं होती। बहुत सी और भी टेक्निक्स हैं, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट थी जिनको जो है वो हमने आज के लेक्चर में जो है वो डिस्कस किया है। Bertolt Brecht का ये जो कॉन्सेप्ट है बहुत ही डिफरेंट है कि जस्ट ऑडियंस को इमोशनल ट्रॉमा से बचाने के लिए, इमोशनल कनेक्शन से बचाने के लिए, इमोशनल इन्वॉल्वमेंट से बचाने के लिए इस टेक्निक को जो है वो इंट्रोड्यूस करवाया गया था। इसको जो है वो डिफरेंट क्रिटिक्स ने जो है वो क्रिटिसाइज़ भी किया, जो कि लिटरेचर में होता ही रहता है, क्योंकि जब लिटरेचर है तो उसमें क्रिटिसिज्म जो है वो चलता रहता है। एंड इस टेक्निक को भी जो है वो क्रिटिसाइज जो है वो किया गया था। कॉन्सेप्ट है ये आर्ट्स पे उन्होंने जो है वो अप्लाई किया था, क्योंकि थिएटर में उस टाइम पे जो परफॉर्मेंसेज होती थी उनके लिए जो है ना ये कॉन्सेप्ट बनाया गया था। आज के लेक्चर में बस इतना ही। वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching my channel.